Very good morning. हम बात करेंगे सब CA Final एस्पो SPOM का जो आपका सब्जेक्ट है। इस सब्जेक्ट की जो हमारी CHARTBOOK है उसका हम DITAILED REVIEW करने वाले हैं कि भाई आपके लिए इस CHARTBOOK में क्या-क्या अवेलेबल है, कितने CHARTS अवेलेबल हैं, टॉपिक का कवरेज क्या है, कितना परसेंट कवरेज है, वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं ताकि आपका कोई भी डाउट नहीं रहे जब भी आप हमारी CA Final SPOM की COMPANY LAW ECONOMIC LAW SET 1 की CHARTBOOK परचेज करेंगे। चलो तो पहले हम सिलेबस की बात करें, ओवरऑल इंडेक्स से हम सिलेबस की बात करें। हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है book, buy test series website पर अवेलेबल है, मेक माई डिलीवरी आपकी फेवरेट वेबसाइट वहाँ पर भी अवेलेबल है, जीरो इन्फी पर भी अवेलेबल है हमारी बुक। चलो तो भाई आपके पास ओवरऑल हम बात करें तो COMPANY LAW में सबसे पहला जो टॉपिक है वो बेसिकली डील करेगा आपके डायरेक्टर से। अगर आप मॉड्यूल में देखेंगे डायरेक्टर से डील है। ओवरऑल जो कवरेज है सेक्शन 149 से लेकर 193 तक सारे के सारे डायरेक्टर्स के सेक्शन कवर हैं, वो हमारे CHARTS में अवेलेबल हैं। जो नेक्स्ट टॉपिक आता है वो है आपका की मैनेजरियल पर्सन वाला, वो हमारे पास सेक्शन 196 से लेकर 205 तक यहाँ पर CHARTS अवेलेबल हैं। Next topic inspection inquiry investigation का है, सेक्शन 206 से 229 तक वो कवरेज है। Next topic compromise arrangement amalgamation C and A वाला सेक्शन 230 से 240, then operation mismanagement 241 245, then winding up 271 358 तक, एंड फिर बहुत सारे छोटे-छोटे टॉपिक्स आपके पास एप्लीकेबल हैं। से फॉर एग्जांपल रजिस्टर्ड वैल्यूअर का section 247, removal of company names 248 से 253 तक, राइट, और निधि कंपनी सेक्शन 406 है, तो ये यहाँ पर अवेलेबल हैं CHARTS. फिर हमारे पास एडजुडिकेशन, स्पेशल कोर्ट के प्रोविजन, एनसीएलटी सेक्शन 408, 420 ऑनवर्ड्स, वो सारे सेक्शन अवेलेबल हैं, एंड ई फाइलिंग के चैप्टर्स अवेलेबल हैं। तो इतना कवरेज है जो आपका पूरा का पूरा 184 CHARTS में अवेलेबल है COMPANY LAW का फर्स्ट पोर्शन। देन फिर हम आते हैं सब सिक्योरिटी LAW पर। सिक्योरिटी LAW में आपके पास इंस्टीट्यूट ने SPOM वाले में सिलेबस में ये चैप्टर्स इंक्लूड करे हैं, जैसे कि सेबी एक्ट तो हमारे सीए फाइनल में यूँ ही पुराना वाला था, एलओडीआर अवेलेबल है, listing obligation disclosure requirement, SEBI ICDR regulation available है, नया रेगुलेशन है, इंस्टीट्यूट ने फर्स्ट टाइम हमारे में एप्लीकेबल किया है।
SEBI S A S T substantial acquisition take over rules है हमारे पास और प्रोहिबिशन ऑफ इनसाइडर ट्रेडिंग 2015 के रेगुलेशन है। तो भाई ये चार तरीके के रेगुलेशंस हैं सेबी के, ये हमारे CHARTS में अवेलेबल हैं। अगर आप देखें तो डिटेल्ड हमने कवरेज किया है, जो CHARTS 185 से लेकर मान के चलें 291 तक लगभग 115 CHARTS में पूरा का पूरा सिक्योरिटी LAW के ये पाँच चैप्टर्स अवेलेबल हैं डिटेल्ड में, एक भी कंसेप्ट छूटा नहीं है। एग्जाम में आपको चार्ट से बहुत मदद मिलने वाली है। ये मुझे नहीं बोलना, ये आपको भी पता है कि CHARTS कितना हेल्पफुल होते हैं स्टडीज में। आगे चलें, देन फिर हमारे पास पार्ट टू है जो बात करेगा यार ECONOMIC LAW की। ECONOMIC LAW में पहला चैप्टर fema का है, कवरेज है। दूसरा चैप्टर एफ सी आर ए का है, कवरेज है। अगर आप fema को देखें तो भाई 292 से चार्ट स्टार्ट होगा और 387 तक लगभग हमारे पास 97, 95 पेजेस के आसपास fema के अवेलेबल है। Then F C R A available है एंड I B C code available है। टोटल CHARTS अवेलेबल हैं इस चार्ट बुक में 423 पन्ने में। 423 में एसपो, एसपो ई एम में होगा क्या, आपका सिलेबस में जो भी क्वेश्चन आने वाले हैं वो आपको डिटेल तो कुछ लिखना नहीं है, आपको कंसेप्ट याद होना चाहिए। कंसेप्ट के लिए थ्योरी बुक ज्यादा काम की नहीं है, आपको सिर्फ और सिर्फ चार्ट बुक ही काम की है जो याद दिलाएगी कि ये वाला कंसेप्ट यहाँ पर था, वो सब चीजें परफेक्ट है। वैसे तो M R P six seven sixty है, बट हमने इसको वेबसाइट पर कम करके रखी है डिस्काउंट देकर। चलो अब हम डिटेल में बात करें थोड़ा सा और क्या-क्या है। जैसे कि चैप्टर नंबर 1 है जो बात करेगा appointment, qualification, meeting of board, सारी चीजें शामिल कर दी हैं, पूरा का पूरा डायरेक्टर का चैप्टर एक साथ में मेंशन कर दिया है। तो जो सेक्शन नंबर 149 से लेकर 193 तक का कवरेज है। आपको कौन सा वाला चार्ट चाहिए, सारे के सारे CHARTS अवेलेबल हैं। मैं गारंटी लिख के देता हूं ऐसी चार्ट बुक कोई भी अवेलेबल नहीं है मार्केट में। सबने क्या करा है, सब वो कंटेंट को कॉपी पेस्ट कर दिया है, जो डिजाइन, जो लिंक हमने दी है आपको वैसा, जैसे ये है चैप्टर आपके पास 149 का first section, minimum director, resident director, women director का कॉन्सेप्ट, राइट, इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का कॉन्सेप्ट, फर्स्ट चार्ट 149 का, सेकंड चार्ट, थर्ड चार्ट, पूरा कंसेप्ट कवर है। 149 subsection 6 concept of independent director, all together पूरा का पूरा कवरेज है। तो ये सारी चीजें हमारी बुक में अवेलेबल हैं, आप देख सकते हैं सारे के सारे सेक्शन। आप सेक्शन नंबर बोलो यार, हम बताएँगे आपको कौन सा वाला सेक्शन कितना कवरेज है। सेक्शन 150, 151, 152 सारी चीजें अवेलेबल हैं हमारे पास।
154, 157, ये सारे के सारे सेक्शंस अवेलेबल हैं COMPANY LAW के। अगर आप स्क्रॉल डाउन करते जाएंगे आपको सारे के, आपको कौन सा सेक्शन देखना है वो आप बताइए। अच्छा हाँ, एक चीज़ और, आप ये वाले नंबर पर, अ, ये नंबर पर अपना किसी एक सेक्शन के चार्ट की रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। हो सकता है आपको बाद में कंफ्यूजन रहे कि यार सर मुझे तो ये पर्टिकुलर सेक्शन देखना है, आपने किस तरीके से इसको डिजाइन किया है CHARTS के फॉर्म में, आप वो मुझे सैंपल शीट भेज दें, व्हाट्सएप करें इस नंबर पर 8839340493। आपका फेवरेट टॉपिक का, किसी भी टॉपिक का आप चार्ट, किसी पर्टिकुलर सेक्शन का आप चार्ट ले सकते हैं, ताकि आपको खरीदने के पहले पूर्ण विश्वास होना चाहिए कि यार सर की बुक में कितना कवरेज है। सेक्शन 174 का chart, quorum for board meeting, 175, 179, 177, right. तो ये CHARTS अवेलेबल हैं। ये तो हुआ हमारा COMPANY LAW पोर्शन। ये 190, ये हो गया आपका 189, ये हो गया पूरा का पूरा। Then move towards the KMP concept, right, one one ninety six, 197, beautifully perfect, right. एक बार दिमाग में छप गया यार, गारंटीड है गुप्ता जी की साहब, ये आपको बहुत मजे देने वाला है चार्ट। पूरी की पूरी चीजें याद हो जाएंगी आपको किस तरीके से करते हैं। ये है हमारा पूरा का पूरा सेक्शन 203 आएगा, दो CHARTS में आपका 204 है, 205 है। देन फिर इंस्पेक्शन, इंक्वायरी, इन्वेस्टिगेशन, राइट। सारे के सारे CHARTS उसी तरीके से बनाए गए हैं जैसे कि हर सेक्शन को इन्वॉल्व किया गया है। बहुत सारी बुक्स में ये होता है वो फर्स्ट चैप्टर आपको बहुत अच्छा बना के देंगे, डिजाइन बना के देंगे। नहीं, हमारी बुक में सारे के सारे, चाहे वो कॉन्सेप्ट COMPANY LAW का हो, चाहे सिक्योरिटीज LAW का हो, चाहे ECONOMIC LAW का हो, सारे के सारे CHARTS बहुत ही परफेक्टली डिजाइन करे गए हैं। ये आप भी इसको देखकर मानोगे। सेक्शन 211 एसएफआईओ वाला कंसेप्ट जो हमारा है, investigation into the affairs by SFIO. देखो इसमें कोई भी कट कॉपी पेस्ट डायरेक्ट वो ब्लॉग बनाकर दूसरे चार्ट बुक में क्या करते हैं, वो ऐसा ब्लॉग बना देते हैं, यहाँ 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 कंटेंट फिल कर दिया, ये बकवास चार्ट बुक का नाम खराब करते हैं। सब इसको बोलते हैं चार्ट बुक, जो पूरा प्रॉपर लिंक बनके बनाई गई है। अ, किसी भी चीज को आप पढ़ना चाहें, जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम इसको पढ़ना चाहें, सेक्शन 212 बोलता है investigation into affairs of company by SFIO. भाई, अ, एसएफआईओ को पावर है सेक्शन 212 में कि वो किसी भी कंपनी के इन्वेस्टिगेट कर सकता है अफेयर्स को। तो LAW में क्या बोला गया है, without prejudice to the provision of section 210, मतलब सेक्शन 210 को without affecting the provision of section 210, 210 अलग है, 212 अपनी कहानी अलग स्टार्ट करता है। क्या बोल रहा है वो कि भाई सेंट्रल गवर्नमेंट को ओपिनियन है, यस ओपिनियन है। क्या इशू करने की ओपिनियन है, ऑर्डर इशू करने की ओपिनियन है, यस ऑर्डर इशू करा। और गवर्नमेंट किसी भी इन्वेस्टिगेशन को असाइन कर सकती है एसएफआईओ को।
अगर असाइन कर दिया, यस असाइन, अच्छा ये जो यस लगाए हैं, यस लगाए हैं, ये कनेक्टिंग प्रोविजन के लिए मैंने अपने लिए लगाए हैं, आपके लिए लगाए हैं, ये एग्जाम में हमको नहीं लिखना। अगर गवर्नमेंट की ओपिनियन में उसको लगता है कि किसी पर्टिकुलर कंपनी का इन्वेस्टिगेशन सब एसएफआईओ के द्वारा होना चाहिए तो वो उसको पावर दे सकता है। अगर एक बार पावर दे दी है तो इसका इम्प्लीकेशन क्या होगा? No other investigating agencies of central government, state government shall proceed with investigation. फिर किसी दूसरी एजेंसी को पावर नहीं है, चाहे वो सेंट्रल गवर्नमेंट की एजेंसी हो, चाहे स्टेट गवर्नमेंट की एजेंसी हो, पाव-, अ, कोई भी दूसरी इन्वेस्टिगेशन करने की। जो भी इन्वेस्टिगेशन है गवर्नमेंट ने जैसे बोला है वैसे करना है। क्यों? क्योंकि गवर्नमेंट ने आपको ऑथराइज किया है, रिपोर्ट भी उसी को सबमिट करना है। जैसे ही एसएफआईओ को ऑर्डर मिला, सच ऑर्डर डायरेक्टर जो एसएफआईओ है वो डेजिग्नेट कर देगा कुछ कुछ इंस्पेक्टर को इन्वेस्टिगेशन करने के लिए। वो इंस्पेक्टर जो है वो डिमांड कर सकता है इंफॉर्मेशन एक्सप्लेनेशन कंपनी ऑफिसर पे। SFIO shall start the investigation by the investigating agencies, और इनको वही पावर है जो सेक्शन 217 में पावर दी गई है। तो इस तरीके से आपको चार्ट को पढ़ना है। फिर इसका सेकंड चार्ट ये रहा आपके पास। तो कुल मिलाकर सब कंसेप्ट ये है कि आप किसी भी सेक्शन को पकड़ें, अच्छा कोई भी सेक्शन 100% कवरेज है यहाँ पर। तो ये हुई हमारी COMPANY LAW की बात। अब आपको मैं ले चलता हूँ सिक्योरिटी लॉ तरफ, राइट। COMPANY LAW में और देखना हो तो यार देखो प्रेफरेंशियल क्रेडिटर का सेक्शन 227 है, 226 है, ओवरराइडिंग प्रेफरेंशियल पेमेंट क्या होता है वो आपको बताया है पूरा का पूरा यहाँ पर। वाइंडिंग अप, ये हमारा वाइंडिंग अप का चार्ट है। ये रजिस्टर्ड वैल्यूअर सेक्शन 247, राइट, ये 247 के बाद ये आपका रूल्स भी कवरेज है इसमें। मैं बोल रहा हूँ भाई आपको ये CHARTS बुक ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है अगर आपको फाइनल एग्जाम अच्छे से कॉन्फिडेंटली क्लियर करना है। ये आपको निधि कंपनी का प्रोविजन 406 वाला वो पूरा का first chart, second chart, third chart, तीन CHARTS में कवरेज है। एनसीएलटी प्रोविजंस, राइट। आप देखेंगे कितनी सुंदर तरीके से डिजाइन किया गया है, मेहनत दिखती है CHARTS में। चलें, ये तो हो गया आपका यहाँ तक COMPANY LAW का। अब जो सेक्शन बी है सिक्योरिटीज लॉ, उसमें सेबी एक्ट है, LODR, ICDR, SAST and PIT, insider trading वाला कंसेप्ट है हमारे पास। तो ये आपका फर्स्ट चैप्टर बात करेगा यार सेबी की। ये तो आपने पहले भी पढ़ा होगा फाइनल में शायद, राइट। हम बात करेंगे आईसीडीआर की। ये रहा आपका आईसीडीआर का कंसेप्ट। अब आईसीडीआर में सेबी, सॉरी ये तो एलओडीआर का आ गया, ये पूरा का पूरा एलओडीआर का है। <clears throat> थर्ड चैप्टर फिर हमने आईसीडीआर बनाया है।
ये देखें, SEBI ICDR issue of capital and disclosure requirement regulation 2018 है, ये प्रॉपर है भाई। इस आईसीडीआर के चैप्टर में कौन-कौन से रेगुलेशन के चैप्टर्स हैं, क्या-क्या है उनमें, वो पूरा बताया है, कितना एप्लीकेबल है वो पूरा बताया है। फिर ये देखो आप design definition, regulation number 3, regulation number 5, regulation number 6, general conditions. अब इंपॉर्टेंट चीज है, आपके पास आईपीओ में क्या हुआ है सब, जो आईसीडीआर का रेगुलेशन है उसमें पहले कुछ रेगुलेशंस हैं जो आईपीओ के लिए हैं, देन आफ्टर रेगुलेशन, अ, 102 से फिर आपके रेगुलेशन एफपीओ के लिए हैं। बट क्या है, यहाँ पर जो रेगुलेशन है और यहाँ पर जो रेगुलेशन है बहुत सारे कॉमन रेगुलेशन है। कॉमन मतलब आईसीडीआर में सेबी ने जो रेगुलेशन, यहाँ पर उसका नंबर अलग है, इसका नंबर अलग है, राइट। बट हमने क्या करा है, जैसे कि ये आपके एफपीओ के रेगुलेशन है, अ, ये एफपीओ, अब देखो ये वाला, जैसे कि रेगुलेशन नंबर 23 है और रेगुलेशन नंबर 121 है। रेगुलेशन नंबर 23 में आपको बताया है आईपीओ के लिए टॉपिक क्या है, appointment of lead manager, other intermediaries, compliance officer. अगर मेरी कंपनी को आईपीओ लेकर आना है तो आपको इन सबका अपॉइंटमेंट करना पड़ेगा एज पर रेगुलेशन 23। एंड एफपीओ में भी यही कंसेप्ट को बताया है, बट ये एफपीओ के लिए है। भाई आपको दो-दो बार क्यों पढ़ना, आपको तो सब आपको याद होना चाहिए कि कौन सा वाला रेगुलेशन किसके लिए है। तो अगर आप देखेंगे तो ये 24 एंड 122 में यही कंसेप्ट है आईपीओ के लिए, फिर एफपीओ के लिए। तो यही चीजें आपको सब बताई गई हैं यहाँ पर। हेडलाइन सेम है, रेगुलेशन नंबर अलग है, कंटेंट सेम है, वो यहाँ पर पूरा का पूरा डिजाइन किया गया है। आपको बार-बार पागल जैसे वो फिर से नहीं पढ़ना है, कोई सेंस नहीं है। कॉमन रेगुलेशंस है, उनको हमने जैसे अंडरराइटिंग का रेगुलेशन 40 है वो बात करेगा आईपीओ के लिए, रेगुलेशन 136 है वो बात करेगा आपका एफपीओ के लिए, राइट। तो मेरे ख्याल से आपको समझ में आ रहा है कि यार ये चार्ट बुक है, ये बहुत प्यारी चार्ट बुक है, राइट। तो ये पूरा का पूरा डिजाइन करा गया है, बिल्कुल शब्द टू शब्द इसमें देखा गया है कि भाई क्या-क्या रेगुलेशंस आने वाले हैं। अच्छा, अगर, अगर कहीं डिफरेंस है तो वो रेगुलेशन सिंपल अलग से बताया है। जैसे regulation number 14 first chart second chart अलग है, ये अलग है, ये दोनों कंबाइंड है। तो ये सारी चीजें आपको बताई गई हैं एफ एस पी ओ एम में। <clears throat> फिर एस एस टी के रेगुलेशंस है हमारे पास, वो आपको बताया है, इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस कवर की गई हैं यहाँ पर। सर फिर रेगुलेशन, अ, सेक्शन 3 है वो बताया है, रेगुलेशन 4 आएगा, रेगुलेशन 24 आएगा वो बताया है यहाँ पर।
बराबर है। तो ये चीज आपके काम की है। ओके, करेक्ट। तो ये चीज आपके बहुत काम की है जो मैं आपको बता रहा हूँ। ये सारी चीजें, ये सारे के फिर बाद में prohibition of insider trading regulation 2015 वाली बात है, डेफिनेशंस हैं, क्या-क्या होती हैं definitions, unsensitive price information, regulation number 3, ये सारी चीजें यहाँ पर हैं। ये है आपका इकोनॉमिक, अ, सिक्योरिटीज LAW का कॉन्सेप्ट। फिर आ गए साहब हम अपने fema पे। fema का तो अलग ही जलवा है। करंट अकाउंट ट्रांजैक्शंस क्या होता है, पर्सन रेजिडेंट इन इंडिया की डेफिनेशन बहुत प्यारे तरीके से बताई है, एक बार में समझने आने वाली है। तो ये ओवरऑल हमने कंसेप्ट को डिजाइन किया है और ये आपका भाई fema चला जा रहा है। Export of goods and services section 7 के CHARTS हैं, first chart, second chart, third chart, fourth chart, right. Section 16 adjudication part है। तो ये सारी चीजें यहाँ पर बताई हैं, राइट। आपको आईबीसी दिखा देते हैं आपको कि कंसेप्ट क्या है आईबीसी में। ये रहा आपका आईबीसी का। अब जैसे आईबीसी में, अ, क्या-क्या कंसेप्ट है वो हमने बात करी है, एप्लीकेबिलिटी क्या है वो है आपके सामने, रेगुलेटरी मैकेनिज्म क्या है वो आपके सामने यहाँ पर बताया है, एजेंसीज आईपीए क्या है वो बताया है, इंफॉर्मेशन यूटिलिटी का जिक्र है, एडजुडिकेशन पार्ट वाला कंसेप्ट कवर है यहाँ पर, राइट। डेफिनेशंस सेक्शन 3, 5, बहुत सारी डेफिनेशंस हैं वो कवर हैं। तो कुल मिलाकर साहब इस तरीके से आपकी सीए फाइनल की SPOM set 1 chart book बहुत काम की है। सब वेबसाइट पर अवेलेबल है, वेबसाइट से भी ऑर्डर कर सकते हैं। वेबसाइट का नाम ये मेंशन है, राइट। आपके घर पर डिलीवर हो जाएगी बुक्स और दूसरी वेबसाइट पर भी अवेलेबल है। अगर आपको किसी पर्टिकुलर सेक्शन का चार्ट रिक्वायर्ड है तो वो ये देखो टोटल 423 CHARTS अवेलेबल हैं। तो मेरे ख्याल से यार ये सीए फाइनल का एसपो ईएम का रिव्यू आपको काम में आया होगा, डिटेल्ड अंडरस्टैंडिंग मिली होगी कि यार चार्ट बुक में कंसेप्ट क्या है। और कोई डाउट्स के लिए आप इस नंबर पर कॉल व्हाट्सएप कर सकते हैं। Thank you.